प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को बस्तर में विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण करने के बाद जगदलपुर में आयोजित परिवर्तन महासंकल्प रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर करारा हमला बोला। उन्होंने कहा कि कल से कांग्रेस ने एक अलग राग अलापना शुरू कर दिया है। ये कहते हैं जितनी आबादी उतना हक। मैं कहता हूं इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वह गरीब है, इसलिए गरीब का कल्याण ही मेरा मकसद है। पीएम मोदी ने कहा कि इन्होंने गौ माता को भी नहीं छोड़ा। कांग्रेस ने पीएससी में अपने बच्चों को सेट करने का काम किया जो पहले से सरकारी नौकरी में है। ट्रांसफर पोस्टिंग के जरिए लूट का खेल चल रहा है। कांग्रेस ने प्रजातंत्र को लूट तंत्र बना दिया। जैसे ही बीजेपी की सरकार बनेगी वैसे ही पीएससी भर्ती की जांच कर दोषियों को जेल में डालेंगे।
आज मैं आप सबके बीच में केवल अतके कहते हुए ये सब भ्रष्टाचार, विफलता, ये कृत्य ला जान चुके हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी के आगमन हो गए हैं। मैं सब अब संक्षेप करते हुए, समापन करते हुए केवल चार लाइन के साथ और आप मन जोरदार ताली बजा के समर्थन करना। हालात बदलने में बहुत देर नहीं है, हालात बदलने में बहुत देर नहीं है, कुदरत के उसूलों में उलट फेर नहीं है। आगाज से अंजाम जुड़ा होता है यारो, भगवान के घर देर है अंधेर नहीं है। भारत माता की। ये अंधेर गर्दी सरकार को बदल करके मानेंगे, एक बार जोरदार आवाज लगाएंगे। तख्त बदल दो, ताज बदल दो, तख्त बदल दो, ताज बदल दो।
बोले भारत माता की।
एवं आर्थिक समृद्धि की नई सुविधाएं लेकर आएगा, उसका भी देश को समर्पण किया जा रहा है। अब हमारी माननीय प्रधानमंत्री जी से विनम्र निवेदन है कि वे रिमोट का बटन दबाकर chattisgarh की विकास परियोजनाओं का शिलान्यास एवं लोकार्पण करें। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी।
भी हम इसी गति से निरंतर chattisgarh को आगे बढ़ाते रहेंगे। भारत का भाग्य बदलने में chattisgarh भी अपनी बहुत बड़ी भूमिका अदा करेगा। मैं इन सभी प्रोजेक्ट्स के लिए chattisgarh के लोगों को फिर से बधाई देता हूं। ये छोटा सा कार्यक्रम सरकारी कार्यक्रम रहा है, तो यहां।
इतना प्यार दिया है, इतना प्यार दिया है, इतने आशीर्वाद दिए हैं, मैं इसका शब्दों में वर्णन नहीं कर सकता हूं। और जब भी बस्तर की धरती पे आना हो जाए और बलिराम कश्यप जी की याद ना आए, ये कभी हो नहीं सकता। अगर सच्चे अर्थ में बस्तर को समझना, क्योंकि मैं यहां संगठन का काम करता था, हर इलाके में जाता था, बहुत समय मैंने यहां बिताया और मुझे पूरे बस्तर को समझना, आदिवासी समाज को समझना, यहां की समस्याओं को समझना, बलिराम जी कश्यप जी एक प्रकार से मेरे गुरु की तरह काम करते थे। साथियों, मेरा निरंतर प्रयास है कि आपके इस आशीर्वाद को यहां का विकास करके लौटाऊं, दिन रात परिश्रम करके आज बना हो ऐसा नहीं है। यहां आदिवासी मेरे भाई बहन, मोदी प्रधानमंत्री बना उसके बाद आकर के नहीं बसे हैं। भाजपा की सरकार बनने के बाद ये मेरे आदिवासी भाई बहन नहीं आए। अरे यहां के लोग तो तब भी थे जब प्रभु श्री राम यहां आए थे। मेरे आदिवासी भाई बहन चाहते थे, इसलिए ही करें। क्या आबादी के हिसाब से हक मिलेगा क्या? तो क्या अल्पसंख्यकों को कांग्रेस हटाना चाहती है क्या? तो क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हक ले लें क्या? मेरे परिवारजनों, मैं पिछले काफी समय से कह रहा हूं और फिर आज दोहरा रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी को अब कांग्रेस के लोग नहीं चला रहे। कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता मुंह पे ताला लगा के बैठे हैं, न उनको पूछा जाता है, न वो ये सब देख करके बोलने की हिम्मत करते हैं। अब तो कांग्रेस को आउटसोर्स कर दिया गया है। कांग्रेस को अब ऐसे लोग चला रहे हैं, पर्दे के पीछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं, ऐसे खेल खेल रहे हैं जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए हैं।
कांग्रेस किसी भी कीमत पर देश के हिंदुओं को बांटकर भारत को तबाह कर देना चाहती है। कांग्रेस गरीबों को बांटना चाहती है। मोदी ने पिछले दस साल में सारी योजनाएं ऐसी बनाई ताकि गरीबों में एक आत्मविश्वास पैदा हुआ है। और मेरे लिए तो इस देश का गरीब यही सबसे बड़ी जाति है, यही सबसे बड़ी बिरादरी है। अगर गरीब का भला हो गया, देश का भला अपने आप हो जाएगा। आज तक कांग्रेस ने यह खुलासा नहीं किया है कि कांग्रेस ने एक दूसरे देश के साथ क्या गुप्त समझौता किया है, लेकिन देश देख रहा है इस समझौते के बाद कांग्रेस और ज्यादा भारत की बुराई करने में मजा आने लगी है। भारत के अच्छी बातों को बुरी तरह पेश करने में मजा आ रही है। ऐसा लगता है जैसे उनका भारत का प्रेम ही कम होता जा रहा है। मैं सभी देशवासियों।